हेलो गाइस, आप सभी को PRITI का प्यार भरा नमस्कार। आज का वीडियो एक Rumal पे। Rumal तो सबके पास होता है और इसको उपयोग में कैसे लेने का मैं आज आपको बताती हूँ। तो पहले मैंने ये अपना hanky Rumal जो रहता है वो ले लिया है और उसके ही नाप की मैंने ये ये जो शॉपिंग बैग रहती है वो ले ली और इसके नाप की ही कट कर ली है और डबल ही रखी है मैंने और चारों तरफ स्टिच करके इसके साथ जोड़ लूँगी। डबल इसके लिए रखी है क्योंकि ये ठीक हो जाए। इसके बीच में मैंने फोम सीट नहीं डाला है तो ये डबल रखेंगे तो इसकी थिकनेस अच्छी आएगी। और ऐसे स्टिच कर लिया, फिर जो चारों साइड एक्स्ट्रा है उसे हम कट कर लेंगे। इसे हम घर में जो पड़ी हुई चीज़ें हैं उसी से ही बना रहे हैं, कुछ बाहर से लेने की ज़रूरत नहीं। ओनली जिप हमें बाहर से लेनी पड़ती है। आप अगर जिप नहीं मिलती आपको तो आप हम लोग जो ड्रेस में लगाते हैं वो जिप यूज़ करेंगे तो भी चलता है। और अभी मैंने ये देखिए उल्टा कर लिया है और 4.5 इंच पे मार्क कर लिया है इधर। और फिर दूसरा एक पीस ले लिया है जिसका मेज़रमेंट है 11.5 इंच बाय 5 इंच और इसे ऊपर की साइड से ऐसे फोल्ड कर लेंगे। और ये पर्दे के कपड़े का टुकड़ा है तो इसमें से रेसे बहुत निकलते हैं, तो मैं ऐसे फोल्ड कर लूँगी पहले और फिर इसमें जिप अटैच करूँगी। और अभी 11.5 इंच की जिप ले ली है, साथ में रनर भी ऐड कर लिया है और दोनों पीस को हमें सीधा रखना है, जिप को और पीस को दोनों को सीधा रखेंगे और इस तरह से हम स्टिच कर लेंगे। फिर ये ऐसे उल्टा करेंगे और जो जिप ओपन हो रही है, ऊंची हो रही है, उसको भी हम टॉप स्टिच करके इसके ऊपर सिलाई कर लेंगे। सिलाई हो गई। और अब ये पीस है ना, यहाँ पे भी मैं दो फोल्ड करके स्टिच कर लूँगी ताकि इसके रेसे ना निकले। अभी जो हमने 4.5 इंच पे जो मार्क किया था वहाँ पे हम मैं इसे कैंची से नोचिस लगा लूँगी ताकि दूसरी साइड भी हमें ये नोचिस दिखे। अभी इसे हमने इस तरह से रखना है, ऊपर की साइड आधा इंच छोड़ के जिप लगाना स्टार्ट करना है, आधा इंच छोड़ देना है और फिर यहाँ से सिलाई स्टार्ट करनी है। तो चारों साइड सिलाई करके ये पॉकेट हमें यहाँ पे अटैच कर लेना है। और हाँ, ये Rumal को हमें कट भी नहीं करना पड़ेगा और बिना कट के ही हमारा ये एक ऑर्गेनाइजर बन के रेडी हो जाएगा। अभी हम 11.5 इंच की दूसरी जिप लेंगे, जिप को नीचे जो Rumal है उस पे उल्टा रखेंगे और स्टिच कर लेंगे। फिर इस तरह से रखेंगे और कर लेंगे टॉप स्टिच। नीचे का पीस उल्टा हो जाएगा और जिप भी उल्टी ही आएगी। ऐसे टॉप स्टिच कर लेंगे और जिप का दूसरा पार्ट निकाल लेंगे और सामने की साइड इसे भी स्टिच कर लेंगे और साथ में टॉप स्टिच भी कर लेंगे। दोनों स्टिच हो गए। अभी इसमें कर लेंगे रनर एड। रनर एक बार डाल के वापस निकाल लेंगे ताकि हमारा जो ओपन है जिप वो पैक हो जाए। अभी वापस रनर ऐड हो गया और अभी यहाँ पे मैं सिलाई लगा लूँगी जिप पे, क्योंकि हम उल्टा करते हैं तभी जिप हमारी ओपन हो जाती है तो उससे फिनिशिंग अच्छी नहीं आती है जो ओपन जिप पे हम सिलाई करते हैं ना वो। तो इसके लिए मैं मैं पहले बंद होंगी तभी जिप पे सिलाई कर लेती हूँ। तो अभी ये देखिए, इसे मैंने उल्टा कर लिया और इस तरह से हमें रखना है। जो 4.5 इंच पे जो मार्क किया था हमने, उसे इसे बीच में सेंटर में रखना है और फिर स्टिच करना है। ऐसे दोनों साइड जो सेंटर का मार्क किया था, सॉरी सेंटर का नहीं 4.5 इंच पे जो मार्क किया था, उसे बीच में से उधर से फोल्ड करना है इस तरह से और यहाँ पे सिलाई कर लेनी है। ये देखिए, ये सिलाई हो गई। अभी इसे कवर कर लूँगी तो जो शॉपिंग बैग थी उसके ऊपर का जो हिस्सा रहता है उसी में से ऐसी स्ट्रिप कट कर लूँगी और दोनों साइड मैं इसे अटैच कर लूँगी। अभी ये बीच में से फोल्ड करूँगी तो ये दो पीस हमारे बन के रेडी होंगे। तो दोनों पीस साइड में हमें इस तरह से अटैच कर लेने हैं। यहाँ पे स्टिच कर लेना है और यहाँ पे ये नॉन वून की बैग रहती है तो इसमें से रेसे नहीं निकलते और थिकनेस भी इससे अच्छी आती है। दोनों साइड हमारी ये देखिए ये हो गई फिनिशिंग और अभी इसे हम कर लेंगे सीधा। तो ये हमारा एक क्लच बैग बन के रेडी है। तो हम इसे क्लच बैग की तरह भी यूज़ कर सकते हैं और दूसरा पाउच की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसमें एक पॉकेट अंदर की साइड बनाया हुआ है। तो इस तरह से हमारी जो बिंदी रहती है, कोई भी कीमती सामान रहता है, वो हम वो जिप में अंदर की साइड रख सकते हैं। बाकी का सामान जो है वो हम इस तरह से बाहर की साइड रख के इसे यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, ये हमारा पाउच बन के रेडी हुआ है जो हम ट्रैवल में कहीं भी लेके जा सकते हैं और यहाँ पे सेपरेट सामान कुछ रहता है वो रख सकते हैं। और यहाँ पे देखिए, मैं पैसे रख रही हूँ और बीच में जो मोबाइल है उसे भी हम यहाँ पे रख सकते हैं। दूसरा hanky चाहिए तो वो भी इसमें आराम से आ सकता है। आज का ये रुमाल से बनाया हुआ क्लच बैग और पाउच आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। जय भारत, जय हिंद।